आज के इस वीडियो में बात करेंगे बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान के Jawan के अब तक के टोटल Worldwide Collection के बारे में। इसके अलावा जानेंगे Thalapathy Vijay की फिल्म Leo के पांच दिनों के अपडेटेड Worldwide Collection के बारे में। साथ ही साथ जानने वाले हैं अक्षय कुमार की फिल्म Mission Raniganj के भी अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में। तो इस हफ्ते रिलीज हुई टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath और Raviteja की फिल्म Tiger Nageswara Rao के भी चार दिनों के कलेक्शन के बारे में। और आपको बताएंगे इन सभी फिल्मों ने दुनिया भर से कितने करोड़ की कमाई की। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। सबसे पहले अगर बात करें इस हफ्ते रिलीज हुई pan India film Tiger Nageswara Rao के बारे में, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे मास महाराजा Raviteja, नुपुर सेनन, अनुपम खेर। तेलुगु लैंग्वेज की इस फिल्म को हिंदी के अलावा साउथ की और बाकी लैंग्वेजेस में रिलीज किया था और फिल्म को रिलीज हुए आज हो चुके हैं चार दिन। पचपन करोड़ के बजट में बनी फिल्म Tiger Nageswara Rao ने शुरुआती चार दिनों में Worldwide मार्केट से एक तरह से काफी अच्छा कलेक्शन किया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि Tiger Nageswara Rao ने दो दिनों में इंडिया कलेक्शन 18 करोड़ 50 लाख रुपए का किया था, तो तीसरे दिन फिल्म का कलेक्शन 8 करोड़ 50 लाख रुपए का रहा। वही दोस्तों ये फिल्म आज यानी कि अपने चौथे दिन भी ऑल इंडिया नेट कलेक्शन चार करोड़ पचास लाख रुपए का कर रही है। यानी कि दोस्तों Tiger Nageswara Rao का शुरुआती चार दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन इकतीस करोड़ पचास लाख रुपए का हुआ है, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन छत्तीस करोड़ पचास लाख रुपए। Tiger Nageswara Rao ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से सात करोड़ दस लाख रुपए की कमाई की है। इसी के साथ दोस्तों Tiger Nageswara Rao का शुरुआती चार दिनों के अंदर world wide total gross collection हो चुका है तिरालीस करोड़ साठ लाख रुपए। तो दोस्तों फिल्म का बजट जहां पचपन करोड़ रुपए है, उस हिसाब से देखे जाए तो चार दिनों में फिल्म ने एक बढ़िया कमाई कर ली है। वही दोस्तों अब अगर बात करें बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार की फिल्म Mission Raniganj के बारे में, जो कि दो हज़ार तेईस की one of the best film है, लेकिन कलेक्शन के हिसाब से ये मूवी Box office पर कोई खास कमाल नहीं कर पाई। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि यहां पर Mission Raniganj को इस वक्त सिनेमा घरों में तीसरा हफ्ता चल रहा है। फिल्म ने दो हफ्तों में भी डिसेंट कमाई की थी। तीसरे हफ्ते में फिल्म के पास स्क्रीन काफी काफी कम बची और कम स्क्रीन पर भी यह मूवी धीरे धीरे ठीक ठाक कलेक्शन करती जा रही है। अगर बात करें Mission Raniganj के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों Mission Raniganj ने पहले हफ्ते में इंडिया कलेक्शन 19 करोड़ चौसठ लाख रुपए का किया था, दूसरे हफ्ते में कमाए थे 11 करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए। वही दोस्तों इस फिल्म ने अपने तीसरे वीकेंड यानी कि तीसरे शुक्रवार, शनिवार, रविवार, इन तीन दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन 2 करोड़ 10 लाख रुपए का किया था। वही दोस्तों Mission Raniganj आज यानी कि अपने चौथे Monday all India net collection कर रही है लगभग 50 लाख रुपए का। इसी के साथ अक्षय कुमार की फिल्म Mission Raniganj का अब तक का इंडिया नेट कलेक्शन 34 करोड़ रुपए का हो चुका है। तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 40 करोड़ 50 लाख रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से 6 करोड़ 50 लाख रुपए कमा लिए हैं। इसी के साथ अक्षय कुमार की Mission Raniganj का अब तक का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन सैंतालीस करोड़ रुपए हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, अक्षय कुमार की फिल्म Mission Raniganj दुनिया भर से सिर्फ सैंतालीस करोड़ की ही कमाई कर पाई। लेकिन दोस्तों बात करें 2023 की one of the biggest blockbuster film Jawan के बारे में, तो बॉलीवुड किंग शाहरुख खान के Jawan, जिस फिल्म में शाहरुख खान के अलावा Vijay सेतुपति, नयनतारा देखने को मिले थे। तमिल डायरेक्टर अटली कुमार के डायरेक्शन में बनी फिल्म Jawan, जिस फिल्म में ताबड़तोड़ एक्शन था और फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलुगु तीन भाषाओं में रिलीज किया था। दोस्तों Jawan फिल्म को इस वक्त सिनेमा घरों में सातवां हफ्ता चल रहा है, लेकिन आपको हैरानी होगी कि फिल्म सातवें हफ्ते में भी अच्छी खासी स्क्रीन रोक कर बैठी हुई है, क्योंकि दोस्तों फिल्म को लोग अभी भी देखने आ रहे हैं, सिनेमाघरों में टिकट बिक रही है, तो जो भी स्क्रीन और सिनेमाघर वाले हैं वो Jawan को चलाते जा रहे हैं और फिल्म अभी भी करती जा रही है डिसेंट कमाई। हालांकि बात करें Jawan फिल्म के अब तक के टोटल कलेक्शन की, तो शाहरुख खान की फिल्म Jawan ने शुरुआती छह हफ्तों के अंदर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन 641 करोड़ 35 लाख रुपए का किया था। वही दोस्तों इस फिल्म ने अपने सातवें वीकेंड में यानी कि सातवें शुक्रवार, शनिवार, रविवार, इन तीन दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन 1 करोड़ 80 लाख रुपए का कर पाई थी। वही दोस्तों Jawan फिल्म आज यानी कि अपने सातवें मंडे इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 40 लाख रुपए के आसपास का कर रही है। इसी के साथ शाहरुख खान की फिल्म Jawan का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है 643 करोड़ 15 लाख रुपए, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 767 करोड़ रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से तीन सौ सत्तासी करोड़ रुपए कमा लिए हैं। इसी के साथ बॉलीवुड किंग शाहरुख खान की फिल्म Jawan का जो world wide total gross collection होता है वो हो चुका है ग्यारह सौ तिरपन करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर में ग्यारह सौ तिरपन करोड़ की कमाई कर चुकी है और फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम मेगा ब्लॉकबस्टर का टैग मिल चुका है। लेकिन दोस्तों बात करें इस हफ्ते रिलीज हुई टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath के बारे में, तो दोस्तों विकास बहल के डायरेक्शन में बनी Ganapath, जिस फिल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ कृति सेनन देखने को मिली थी और इस फिल्म में महानायक श्री अमिताभ बच्चन साहब का भी एक केमियो था।
अब दोस्तों फिल्म का बजट तो है 200 करोड़ रुपए, लेकिन फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जो कमाई की है वो पूरी तरह से डिजास्टर है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म रिलीज होने के पहले लग रहा था कि Ganapath लोगों को खूब पसंद आएगी और शायद ये फिल्म टाइगर श्रॉफ के करियर की one of the biggest blockbuster बनेगी। हालांकि फिल्म अच्छी है, लोगों को पसंद भी आई, लेकिन कहीं ना कहीं Ganapath के जो कलेक्शन है वो पूरी तरह से निराश करने वाले रहे। हालांकि दोस्तों यहाँ पर Ganapath फिल्म को बहुत सारी फिल्मों से कंपटीशन भी मिला था, स्क्रीन्स भी कम थी और फिल्म का मार्केट में जो बज़ है वो रिलीज होने से पहले उतना अच्छा भी नहीं था, जिसकी वजह से ही फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अभी तक कोई खास कलेक्शन नहीं किया। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि Ganapath फिल्म को रिलीज हुए आज हो चुके हैं चार दिन और अगर बात करें फिल्म के चार दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों Ganapath फिल्म ने शुरुआती तीन दिनों के वीकेंड में इंडिया कलेक्शन किया दस करोड़ अस्सी लाख रुपए का।
में
वही Ganapath फिल्म आज यानी कि अपने चौथे दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन लगभग एक करोड़ सत्तर लाख रुपए का कर रही है। इसी के साथ Ganapath फिल्म का शुरुआती चार दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन हो रहा है बारह करोड़ पचास लाख रुपए, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन चौदह करोड़ सत्यासी लाख रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से चार करोड़ पैंतीस लाख रुपए की कमाई की है। और इसी के साथ टाइगर श्रॉफ की फिल्म Ganapath का शुरुआती चार दिनों के अंदर world wide total gross collection हो चुका है उन्नीस करोड़ बाईस लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, फिल्म चार दिनों में बीस करोड़ की भी कमाई नहीं कर पाई। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दो हज़ार तेईस के one of the biggest film Leo के बारे में। तो दोस्तों यहां पर Lokesh Kanagraj के डायरेक्शन में बनी एक्शन पैक्ड फिल्म लियो, जो कि तमिल मूवी है, लेकिन इस फिल्म को तमिल के अलावा हिंदी, मलयालम, कन्नड़ा लगभग पांच भाषाओं में रिलीज किया था। फिल्म को रिलीज हुए आज हो चुके हैं पांच दिन और फिल्म ने पांच दिनों में अपने बजट से कहीं ज्यादा कमाई कर ली है। जी हाँ दोस्तों, Thalapathy Vijay Sanjay Dutt की फिल्म लियो ने बॉक्स ऑफिस पर सिर्फ पांच दिनों के अंदर ही ब्लॉकबस्टर का टैग हासिल कर लिया है। फिल्म के जो अपडेटेड कलेक्शन है वो वर्ल्ड वाइड मार्केट से आ चुके हैं और आपको जानकर हैरानी होगी कि फिल्म ने पांच दिनों में जो कलेक्शन किया है उसी से ये फिल्म Vijay सर के करियर की अब तक की सबसे हाईएस्ट ग्रोसिंग फिल्म बन चुकी है। हालांकि बात करें लियो के अब तक के टोटल डिटेल कलेक्शन के बारे में, दोस्तों लियो फिल्म ने शुरुआती चार दिनों के अंदर इंडिया से नेट कलेक्शन सभी भाषाओं में एक सौ पंचानवे करोड़ का किया था।
तो में
वही दोस्तों फिल्म अपने पांचवें दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 25 करोड़ रुपए का कर चुकी है। यानी कि दोस्तों लियो फिल्म का शुरुआती पांच दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन ही 220 करोड़ का हो चुका है।
और
अगर बात करें ओवरसीज कलेक्शन यानी कि विदेशी कमाई के बारे में, तो दोस्तों Thalapathy Vijay सर की फिल्म लियो ने ओवरसीज मार्केट से भी 148 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। और इसी के साथ दोस्तों लियो फिल्म का शुरुआती पांच दिनों के अंदर जो world wide total gross collection है वो हो चुका है 410 करोड़ रुपए। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, फिल्म का जो अपडेटेड कलेक्शन है वो हो चुका है 410 10 करोड़ का। फिल्म का बजट था 300 करोड़ रुपए और फिल्म 5 दिनों में ही 400 करोड़ से ज्यादा की कमाई कर चुकी है। जबकि कल है दशहरा, तो दशहरे के मौके पर फिल्म के कलेक्शन में कल एक और बड़ा जंप देखने को मिलेगा। यानी कि हो सकता है दोस्तों कि कल तक शायद Leo film world wide market में 500 करोड़ का आंकड़ा भी पार कर जाए। हालांकि कल अगर यहां पर फिल्म के 500 करोड़ नहीं हुए तो परसों तो 200% चांस है कि फिल्म 500 करोड़ का आंकड़ा अपने सातवें दिन में ही पार कर देगी।
हाय।
लेकिन दोस्तों देखना यह है कि लियो फिल्म 500 करोड़ के आगे और कहां तक जाती है। वैसे आपको क्या लगता है Vijay सर की फिल्म लियो का लाइफ टाइम कलेक्शन कितने करोड़ तक जाएगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और daily box office collection videos देखने के लिए आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने माता पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।